नमस्कार, मैं डॉक्टर सुनीता मीणा। इससे पहले वाले वीडियो में हमने प्रजातांत्रिक राजनय की विशेषताओं का उल्लेख किया था, डिस्कस किया था, जिसमें ये समझ में आया, ये हमने ये आ, समझने का प्रयास किया कि प्रजातांत्रिक राज्य में राजनय आखिर में है क्या। तो शब्द से ही जैसा हमने आपको बताया, अर्थात इसमें क्या होता है कि राजनय को न केवल अपने देश के शासकों की रुचि का ध्यान रखना पड़ता है, वरन सब उन्हें जनता की रुचि और जनहित का भी ध्यान रखना पड़ता है। जनता को सामने जो भी संधियाँ समझौते होते हैं वो ओपन करने होते हैं ताकि जनता समय समय पर उनकी अपनी राय उसमें प्रकट कर सके। जिसमें इसके अलावा प्रजातांत्रिक राजनय पे अनेक तत्वों का भी प्रभाव पड़ता है, चाहे वो स्वतंत्र प्रेस की बात हो, चाहे भाषण अभी भाषण की स्वतंत्रता है या जनमत है, तो बहुत सारी ऐसी विशेषताएँ हैं जो प्रजातांत्रिक राजनय को की तरफ इशारा करती हैं। लेकिन देखिए, कहा जाता है ना कि प्रत्येक वस्तु के दो पक्ष होते हैं, उसके कुछ गुण होते हैं और कुछ दोष होते हैं। ये बात ठीक है कि प्रजातांत्रिक राजनय को जब हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो बहुत सारे गुण हमें इसमें नज़र आते हैं विशेषताओं के साथ साथ कि कहीं ना कहीं जनता इसमें जुड़ी हुई है, जनता की भावनाएँ इसमें जुड़ी हुई हैं, जनता के हित इसमें जुड़े होते हैं। और इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए प्रजातांत्रिक राजनय के निम्नलिखित गुण हमारे सामने आते हैं, जिसमें पहला है कि इसमें संधियाँ खुले रूप में होती हैं। देखिए, प्रजातंत्र के विकास से पूर्व विभिन्न शासक आपस में ऐसी गुप्त संधियाँ कर लेते थे जो उनकी जनता एवं पड़ोसी राज्यों के लिए संकटपूर्ण बन जाती थी। विश्व राजनीति के इतिहास में महाशक्तियों ने इस प्रकार गुप्त संधियाँ करके छोटे राज्यों पर वर्चस्व स्थापित किया। प्रजातांत्रिक राजनय में ऐसी संधियों की संभावना नहीं रहती। अर्थात पहले जो गुपचुप में संधियाँ करके छोटे राज्यों का जो शोषण होता था, जिन पर जिन पर वर्चस्व स्थापित किया जाता था, उन चीज़ों का या उस प्रकार की संभावनाओं को प्रजातांत्रिक राजनय में कोई स्थान नहीं है। दूसरा है कि जनता जो है वो सुविदित होती है, अर्थात किसी भी बात की जानकारी, राजनय की जानकारी रखती है। तो प्रजातांत्रिक राजनय में जनता को विदेश नीति का पूरा ज्ञान रहता है, फलतः संधियों की क्रियान्विति सही रूप में हो पाती है। संधियों पर जब संसद की स्वीकृति प्राप्त हो जाती है तो सांसद उसमें आवश्यकता अनुसार सुधार एवं संशोधन का सुझाव देते हैं। जनता द्वारा समर्थित होने के कारण संधि की क्रियान्विति अधिक सफलता से हो पाती है। जैसे उदाहरण के लिए भारत और सोवियत मैत्री संधि जो थी अगस्त 1971 के संबंध में देश के सभी प्रमुख राजनीतिक दलों की सहमति थी, जनता भी सारी स्थिति से अवगत थी।
इसके साथ ही प्रजातांत्रिक राजनय का एक गुण है कि प्रेस की भूमिका इसमें महत्वपूर्ण होती है। प्रेस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह सशक्त जनमत का निर्णय करता है, निर्माण करता है, साथ ही अनुत्तर अनुत्तरदायी राजनेताओं पर नियंत्रण भी रखता है। नेक्स्ट इसमें हम ले सकते हैं कि विदेश सेवा का संचालन। कूटनीतिक सेवाओं में योग्यता के आधार पर भर्ती किए जाने के कारण विदेश सेवा का कुशलतापूर्वक संचालन किया जा सकता है। साथ ही इसमें है विश्व शांति को सुदृढ़ करना, अर्थात प्रजातांत्रिक राजनय से विश्व शांति सुरक्षित रहती है, क्योंकि इसमें गुप्त षड्यंत्रों तथा घात प्रतिघात के लिए कोई स्थान नहीं होता। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ के महत्व में वृद्धि, अर्थात प्रजातांत्रिक राजनय ने संयुक्त राष्ट्र संघ के महत्व को बढ़ाया है। महासभा का महत्व इससे उत्तरोत्तर बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन साथ ही जैसा कहा है ना कि भाई किसी एक चीज़ का गुण होते हैं तो उसके दोष भी होते हैं। तो गुणों के साथ साथ प्रजातांत्रिक राजनय की व्यापक आलोचना भी हुई है। हेडलस्टीन के मतानुसार प्रथम विश्व युद्ध के बाद का राजनय यथार्थ में राजनय था ही नहीं। उनका परामर्श है कि हमको अधिक स्पष्ट एवं सक्षम व्यावसायिक राजनय की ओर लौटना ही होगा या लौटा, लौट जाना चाहिए। हेरल्ड निकलसन तथा अन्य विचारकों द्वारा वर्णित प्रजातांत्रिक राजनय के कुछ खतरे एवं दोषों का वर्णन किया है, जो इस प्रकार हैं। दोषों को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं।